अगर आपको नक्सलवादी अटैक्स की स्टोरी पढ़नी है, या फिर आपको एक स्ट्रॉन्ग पुलिस ऑफिसर की स्टोरी पढ़नी है, या फिर आपको एक बहुत ही engaging and epic plot twist वाली स्टोरी पढ़नी है, तो ये वीडियो आप ही के लिए है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ritik Kesarwani, आप देख रहे हैं Ritik Kesarwani, जहां पे मैं बहुत सी चीज़ें शेयर करता रहता हूं आप सबके साथ, specifically about the books, stories and sharing my life. तो आज मैं आपके साथ अपना एक्सपीरियंस, रिव्यू, जो भी आप कह लो, शेयर करने जा रहा हूं about the book Lal Salaam by Smriti Irani ji. अब ये इनकी डेब्यूट नॉवल है, पहली नॉवल है, एंड मुझे तो ये ना ना ऐसे कैसे बता दूँ, पूरा वीडियो आप अच्छे से देखिए, अच्छे से बताऊंगा ना उसमें, तभी आपको समझ में आएगा, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखना। एंड अगर आपको वीडियो देखने के बाद ऐसा लगता है कि आपको ये बुक खरीदनी चाहिए, बाय करनी चाहिए, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे जाके भी आप बाय कर सकते हैं। Please consider that link. Okay, let's start. क्या कर रहे हो यार, वीडियो देख रहे हो और सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो? अगर वीडियो देखनी है तो सब्सक्राइब कर लो यार। अगर आपको हर हफ्ते बुकिश कंटेंट एंड मेरी लाइफ से जुड़ी बहुत सी चीज़ें देखनी है related to finance, career, stock market, वैसे मेरा भी करियर अभी तक बना नहीं है, ओके <laughs> तो मैं अपने एक्सपीरियंस से शेयर करने वाला हूँ आने वाले फ्यूचर में, तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। एंड वीडियो पसंद आए देखने के बाद तो लाइक करना मत भूलना। अब शुरू करते हैं। तो दोस्तों, दर्शन कुमार एक बहुत ही strong, brave, strict CRPF officer जो अंबुजा को डेवलप देखना चाहता है, जिसके लिए उसने बहुत सारे छोटे छोटे स्कूल्स खोले हैं जहाँ पे वो खुद पढ़ाने जाता है बच्चों को। एंड बच्चे भी बहुत उत्साह के साथ उसके साथ पढ़ने आते हैं, बहुत अच्छा लगता है उसको भी, मज़े करते हैं। जबकि अंबुजा के लोग बहुत डरते हैं। क्यों? क्योंकि नक्सल्स ये नहीं चाहते कि अंबुजा को कोई डेवलप करे, एंड दर्शन कुमार वही काम कर रहा है, जिसकी वजह से उसे अपनी जान गंवानी पड़ती है एक अटैक में, जब वो अपने साथियों के साथ 69 और सीआरपीएफ ऑफिसर्स के साथ पेट्रोलिंग पे होता है अंबुजा में, उसके ऊपर अटैक होता है एंड पूरे 70 सीआरपीएफ ऑफिसर्स ख़त्म हो जाते हैं। एंड विक्रम प्रताप सिंह दर्शन कुमार का बहुत ही अच्छा दोस्त है, एंड जब उसको वो पता चलता है कि दर्शन कुमार एंड इतने सारे सीआरपीएफ ऑफिसर्स के साथ ये सब हुआ, तो उसका तो मकसद एक ही होता है कि उनको जस्टिस दिलवाना, उनके किलर्स को सज़ा दिलवाना, जिसके लिए वो अंबुजा का एसपी बन जाता है, क्योंकि उसके कमिश्नर भी उसको सपोर्ट करते हैं कि जाओ तुम तुम ही एसपी बनो एंड साफ़ करो गंदगी को। एंड अंबुजा में कोई लॉ एंड ऑर्डर नहीं है, कोई नहीं, मतलब लॉ एंड ऑर्डर बिल्कुल नहीं। एंड पुलिस भी कोई आराम से, एकदम आराम से अपने पुलिस चौकी में होती है, कुछ नहीं करती।
एंड विक्रम प्रताप सिंह की लड़ाई शुरू हो जाती है with the people of Ambuja and the Naxals, जिसके लिए उसे अपने बहुत ही करीबी लोगों को गंवाना पड़ता है, बहुत करीबी लोगों को गंवाना पड़ता है एंड बहुत से मासूम लोगों की जानें भी जाती हैं। एंड दोस्तों, पिछले वीडियो में मतलब अंकुर वारिकू जी के बुक के रिव्यू में मैं भूल गया था बुक दिखाना। Here is the book in the paperback form. <laughs> I forgot to show it. तो बढ़ते हैं रिव्यू की तरफ। तो सबसे पहले यार इस बुक का ना एंडिंग मुझे बहुत पसंद आया, मतलब सस्पेंसफुल एंडिंग, शॉकिंग एंडिंग, एक खुलासा भी हुआ एंड सस्पेंस रह गया यार, डाउट्स रह गए कि क्या होने वाला है, क्वेश्चंस रह गए कि आगे क्या हुआ, क्या <laughs> ये हो गया मतलब। एंड मुझे पसंद आया ये अंदाज़ यार, सस्पेंस रह गया ना यार कि क्या हुआ, तो भी वो भी ठीक लगा, मज़ा तो आया मुझे। एंड अगर आपको मेरा रिएक्शन देखना है ना, fresh fresh reactions after the ending, तो डिस्क्रिप्शन में Reading Vlog की लिंक है, ज़रूर चेक कीजिए। उसमें आपको पता चलेगा कि मैं कितना शौक हुआ था, कितना सस्पेंस रह गया था। <laughs> ज़रूर देखिएगा। एंड इस बुक की ग्रिप, मतलब कहानी की ग्रिप ठीक ठाक थी, एक अच्छे पेस में चल रही है कहानी, लेकिन मेरे ख्याल से और ग्रिप हो सकती थी। जिस तरह से सबूत मिलते रहते हैं, केस और गहरा होता है, पेचीदा होते जाता है, उसके हिसाब से लगता है कि और ग्रिपी हो सकती थी। Whisper to me your lies जैसी, जहाँ पे हर एक चैप्टर ग्रिप के साथ एंड हो रहा है। बाकी यार इसमें ना बहुत सारे डिस्क्रिप्शंस हैं छोटी छोटी चीज़ों के बारे में, कोई कैरेक्टर है उसकी बॉडी के बारे में इतना बड़ा पैराग्राफ, फिर कोई सिचुएशन के बारे में, कोई छोटी चीज़ के बारे में इतना डिस्क्रिप्शन यार, इतना बड़ा बड़ा पैराग्राफ। कभी कभी तो ऐसा लग रहा था कि <laughs> बड़ो आ गया अभी, बोर हो गया अभी। So that is the thing. And मेरे ख्याल से यार दर्शन कुमार का केस को काफ़ी एक्सपोजर नहीं मिला, मतलब उसके वजह से केस शुरू हुआ था, पूरी कहानी शुरू हुई थी। एंड विक्रम इतना बाकी केसेस में उलझ गया कि विक्रम मतलब दर्शन कुमार के केस को मतलब छोड़ ही दिया, ऐसा लग रहा है, ज़्यादा एक्सपोजर ही नहीं दिया राइटर ने। तो ये यार मुझे थोड़ा अच्छा नहीं लगा यार, ये बात है। एंड बाकी जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती रहती है, कन्फ्यूजन बढ़ता रहता है। एंड लास्ट में जाके जब खुलने वाली होती है वो राज, वो सस्पेंस खुलने वाला होता है जो एंड में फिर से शुरू हो गया, <laughs> तब विक्रम ये सोच रहा होता है, मतलब वो अपने हिसाब से सोचने लगता है कि ये ये ऐसा हुआ है तो ऐसा हुआ था पास्ट में, ये सब फाइल्स खोल के देखता है, कलीग्स को पूछता है वो सब। एंड हमको कुछ पता ही नहीं चल रहा था, मतलब रीडर्स को। वो राइटर ने एक लाइन मेंटेन करके रखी थी जिसकी वजह से एक सस्पेंस बना था। सो वो मुझे काफ़ी पसंद आया।
मज़ा आ गया। बाकी इंग्लिश इस बुक की थोड़ी हाई लेवल की है, मतलब हर एक वर्ड मुझे ऐसा लग रहा था कि ये क्या है <laughs> ऐसे हो रहा था। तो हाँ, बिगिनर्स के लिए शायद इतना अच्छा ना हो, लेकिन अगर मैंने पढ़ लिए तो पढ़ ही सकते हैं। डिपेंड करता है कि आपकी इंग्लिश कितनी अच्छी है। बाकी मैं तो गूगल का ही सहारा ले रहा था, आप भी ले सकते हैं। <laughs> ओके, एंड मैं इस बुक को रेट करना चाहूँगा 4.2 आउट ऑफ 5। 0.8 मार्क्स इसीलिए काटे क्योंकि वो बहुत बड़े बड़े डिस्क्रिप्शंस, दर्शन कुमार का एक्सपोजर नहीं हुआ उतना, केस का एक्सपोजर नहीं हुआ, एंड थोड़ी और ग्रिपी हो सकती थी कहानी, और अच्छा ग्रिप बना के रख सकती थी ये कहानी, जो नहीं हो पाया है। बाकी रेकमेंड तो करूँगा, एक बार तो पढ़िए, आपको बहुत मज़ा आएगा। स्पेशली इसकी एंडिंग के लिए मैं आपको रेकमेंड करना चाहूँगा क्योंकि मैंने ऐसी एंडिंग पहले कभी किसी बुक में नहीं पढ़ी। ओके, एंड मिलते हैं इस थर्सडे को साढ़े नौ बजे के आसपास, एंड बाकी के वीडियोस भी चेक कीजिए। Thank you very much.